हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे उम्र निकालना सीखे। हालांकि उम्र निकालने पे हम दो वीडियो बना चुके हैं, एक अलग सा एक वीडियो है जिसमें फरवरी आया है। फरवरी आप लोग जानते हैं अट्ठाईस दिन का होता है या फिर उनतीस दिन का होता है। तो एक और वीडियो देखते हैं उम्र निकालने पे, ठीक है। तो यहाँ पे दिया है पंद्रह दो दो हज़ार बाईस, ठीक है, और जन्म तिथि है अठारह ग्यारह उन्नीस सौ छियानवे। तो ध्यान से देखिए यहाँ पे फरवरी कब 28 दिन का होता है और कब 29 दिन का होता है। ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। यहाँ पे 2020 है ना, तो 2020 को हम लोग चार से भागा दे दीजिए दे तो चार चार पंजा हो गया बीस, कट गया ये, ऊपर से उतरा दो तो वो यहाँ पे हो गया जीरो, ऊपर से उतरा जीरो तो चार पाँचे बीस। यहाँ पे 2020 जो है वो चार से कट गया, इसका मतलब हो गया कि फरवरी आपका इसमें उनतीस दिन का है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं, जैसे पंद्रह है, पंद्रह में से अठारह नहीं घटेगा तो ये महीना से हासिल लगेगा, पिछले वीडियो में हम लोग बता चुके हैं। तो जनरली जो महीना होता है जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, वो या तो तीस दिन का होता है या तो इकतीस दिन का होता है, वो हम लोग तीस या फिर इकतीस कैलकुलेट करते हैं। और यहाँ पे दो है, तो यहाँ पे दो यानी कि फरवरी है तो फरवरी अट्ठाईस दिन का है या फिर उनतीस दिन का है। तो इसको निकालने के लिए वर्ष में हम लोग चार का भाग देंगे, अगर कट जाएगा रिमाइंडर यानी कि शेष नहीं बचेगा तो फरवरी उस उस साल में उनतीस दिन का होगा, और अगर शेष बच जाएगा तो फरवरी उस साल में अट्ठाईस दिन का होगा। तो यहाँ पे आपका 2020 कट गया है, इसलिए फरवरी हमारा उनतीस दिन का है। तो ये जब इसको हासिल देगा, एक महीना हासिल देगा, यानी कि एक महीना, यानी कि यहाँ पे कितना दिन देगा, अट्ठाईस दिन या फिर उनतीस दिन। तो हम बोलेंगे कि यहाँ पे फरवरी जो है उनतीस दिन का है, इसलिए ये पंद्रह को उनतीस देगा। तो पंद्रह में जुट जाएगा उनतीस, हो जाएगा नौ और पाँच चौदह, दो एक तीन एक चार, चौवालीस हो। चौवालीस में फिर हम लोग अट्ठारह घटाएंगे, ठीक है, सॉरी यहाँ पे अट्ठारह घटाएंगे, चौदह में ले आठ गया छः और यह बचा तीन, तीन में ले एक गया दो, यानी कि हमारा कितना आया, छब्बीस आया, छब्बीस आ गया। इसके बाद ये एक बच गया है, तो ये भी 2020 से एक हासिल लेगा, ये एक और हासिल जो लेगा यहाँ पे कोई फंडा नहीं है। प्रत्येक साल में हमेशा बारह महीने ही होते हैं। अगर एक साल ये इसको हासिल दिया तो ये बारह महीना दिया और एक महीना पहले से बचा हुआ था, ठीक है। तो बारह और एक हो गया तेरह, तेरह में से ग्यारह गया आपका बचेगा दो, ठीक है। और यहाँ पे ये बच गया दो हज़ार उन्नीस, तो दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस ये बच गया, एक साल इसको हासिल दिया है तो ये बच गया दो हज़ार उन्नीस। इसके बाद ये उन्नीस सौ छियानवे में हम लोग इसको घटा देंगे, नौ में से छः गया तीन बचा, ये ग्यारह में से नौ गया, दो बचा और ये कट गया, यानी कि तेईस आया। तेईस वर्ष है ये वाला, ये महीना है और ये दिन है। इसी प्रकार हम लोग सारे उम्र निकाल देते हैं, चाहे कैसा भी उम्र हो। यहाँ पे हम लोग बता दिए कि फरवरी या तो आपका 28 दिन का होता है और या फिर 29 दिन का होता है। अगर ये 2020 है तो इसके चार साल बाद यानी कि 2020 यानी कि 2024 में फिर फरवरी आपका 29 दिन का पड़ेगा, ठीक है। बाकी 2021, 2022, 2023 में फरवरी आपका 28 दिन का पड़ता है और चार चार वर्ष के बाद आपका फरवरी उनतीस दिन का पड़ता है, जो कि हम लोग उसको लीप ईयर बोलते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.